यह एक के द्रिसीना की वरैटी एइ बहुत लंबी हो गई है इसके स्टॉक द्रिसीना का एक फीचर होता है कि वो नीचे की लीव्ज शेड करते जाता है तो उसकी वज़ेसे दीखे कितनी लंबी स्टॉक हो गई है और साथ में इसकी लीर में मैं कुछ डिफरेंस देख रही ह कोई infestation है यह खराब हो रहा है तो दोनों stem इसकी ऐसे ही हो गई है तो मैं इनको अब यहां तक काट दूँगी क्योंकि यह length भी बहुत लंबी हो गई है और जब मैं यहां से काट दूँगी तो एक से ज्यादा इसमें stocks आएंगी और वो और ज्यादा healthy लगेगा बुशी लगेगा एक यह काट दिया मैंने अब इसको पानी में प्रोपगेट कर दूँगी इसको भी ऐसे ही में यहां से काट दूँगी अब जहां से cutting की थी उनमें मैंने fungicide लगा दिया है क्योंकि यह exposed हो जाता है और यहीं से यह मनना शुरू हो जाएगा तो इसलिए कोई इसलिए fungicide लगाया है अब यह एक example दिखा रही हूं मैं यह ड्रेसीना marginata का पेड़ है और इसको मैंने एक combination container में लगाया हुआ है काफी बड़े से plastic container में जिसमें ट्रेल कर रही है baby tears साथ में स्नेक प्लांट है स्नेक प्लांट ट्राइफेसियाटा लॉरेंटियाई पुछ plants purple color के भी है और यह बीच में ड्रेसीना की वराइटी है और यह ड्रेसीना बहुत टॉल हो गया था मेरे को 3-4 height चाहिए थी जो नीचे ट्रेल करें फिर नेक स्नेक प्लांट की height हो और आखरी में यह टॉल ड्रेसीना हो मगर यह इतनी लंबी इसकी stock हो गई थी तो मैंने इस यह दो स्टेम निकली है और अब यह बुशी भी हो गया है प्लांट और यह खुबसूरत भी लगने लगा है तो अगर आपका भी ड्रेसीना बहुत लीव्स शेड करके बहुत टॉल हो गया है बेर हो गया एकदम तो आप भी उसको प्रून कर सकते हैं अभी राइट टाइम हैं और अगर अभी नहीं हो पाता किसी रीजन से तब आप फैबरी मार्च में करिएगा तो यह ग्रोथ करेगा उसके बाल तो नहीं नहीं स्टेम आएंगी और एक की जगे दो आएंगी तो प्लांट भी बुशी लगने लगेगा इसको बुशी करने का यह एक सिंपल तरीक है ड्रसीना को और प्रून करने से इसका एफेक्ट बहुत ही बढ़िया रहता है अब इसमें देखिए हाइट एकदम मेंटेंड है और बुशी होने के वज़े से यह बहुत खुबसूरत भी लगने लगा है अगर आपको और भी प्लांट के बारे में इंफोर्मेशन चाहि हैं और सब्सक्राइब थैंक्स फर वाचिंग